सीधी जिले में विभिन्न तरह की घटनाएँ घटती रहती है। इस बार एक घटना घटी है जिसमें पत्रकारों को जोड़कर देखा जा रहा है। इसके संबंध में मध्य प्रदेश शासन ने जाँच बैठाई है, जाँच करने आए हैं SSP अमित सिंह जी। उन्होंने जाँच की है। जाँच के बाद किस तरह की बातें सामने आई हैं, इसमें पत्रकारों शब्द जोड़ा जा रहा था, क्या तथ्य सामने आए, आइए इस संबंध में हम बात करते हैं। सर, आप जाँच कर रहे हैं, सीधी जिले में एक घटना घटी है जिसमें थाने का घेराव करते हुए कुछ लोगों की गिरफ्तारी हुई है, उसे पत्रकारों से जोड़कर बात की जा रही है। इस संबंध में आपके जाँच में क्या तथ्य सामने आए?
देखिए, मेरी जाँच में ये कहीं नहीं है कि मैं जाँच करूँ कि जो व्यक्ति पकड़े गए वो पत्रकार हैं। मेरे जाँच में प्रमुख मुद्दा है कि किन परिस्थितियों में ये फ़ोटो वायरल हुई, किन परिस्थितियों में खींची गई। जाँच के क्रम में जिस व्यक्ति विशेष को ये बताया जा रहा है पत्रकार है, जो मेरे सामने सीडी प्रस्तुत की गई है, उस सीडी में वो नेतृत्व कर रहा है जो आंदोलनकारी वहाँ पर बैठे हुए हैं। इसके ज़्यादा मैं कुछ कहने की स्थिति में नहीं हूँ, लेकिन जो व्यक्ति प्रोजेक्ट हो रहा है उसमें ये चीज़ें साक्ष्य में आई हैं। मेरी जाँच पूरी तरह से केंद्रित ये है क्योंकि इस देश में कानून सभी के लिए समान है, चाहे वो पत्रकार है, चाहे वो आम आदमी हो, चाहे वो आईपीएस ऑफिसर हो, सभी के लिए एक कानून है जो पूरे राष्ट्र में लागू है। तो
एक न्यूड सीन्स की बात आती है, सेमी न्यूड सीन्स की बात आती है कि वो वायरल हुई है थाने से, इस सब इस संबंध में आपका क्या कहना है? और उसको जोड़ कर देखा जा रहा जिसे पूरे राष्ट्र में पत्रकारों ने इसकी निंदा की है।
निश्चित निश्चित देखिए, निश्चित तौर पे ये लापरवाही हुई है, इसीलिए मुझे यहाँ भेजा गया है।
जी जी।
और पुलिस में हमारे यहाँ अनुशासन बनाए रखने के लिए प्रक्रिया है। हम प्राथमिक जांच करते हैं, विभागीय जांच करते हैं, सस्पेंशन करते हैं और ज़्यादा गलती होती है हम बर्खास्त करते हैं। हमारा एक ऐसा डिपार्टमेंट है जो बड़े पैमाने में साल भर में ऐसे लोगों को अपनी विभागीय अनुशासनात्मक कार्रवाई से हम उनके खिलाफ कार्रवाई करके उन्हें डिपार्टमेंट से फारिग भी करते हैं, डिपार्टमेंट से अलग भी करते हैं, पृथक भी करते हैं। तो ये पुलिस डिपार्टमेंट है, जिस तरह से हमें इंस्टेंट जस्टिस के लिए आईपीसी के, सीआरपीसी के अधिकार मिले हैं, उसके साथ ही साथ हमको कंट्रोल करने के लिए भी चीज़ें मिली हुई हैं। तो निश्चित तौर पे जांच में जो तथ्य आएगा उसके अनुरूप कार्रवाई की जाएगी।
जिस न्यूड सीन्स को लेकर एक न्यूसेंस क्रिएट हो रहा, न्यूड सीन्स के संबंध में आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, किन परिस्थितियों में वो न्यूड सीन आई, ये जांच का विषय है। क्यों उसमें रखा? क्योंकि जो दो फोटो आई है न्यूड, उसमें कहीं से वो बैठे हुए हैं, एक में वो खड़े हुए हैं, कहीं से भाव भंगिमा इस तरह की नहीं है कि वो विचलित हैं या परेशान दिख रहे हैं। क्या है, जब तक हम दोनों पक्षों को सुनेंगे नहीं, अन्य साक्ष्यों का विश्लेषण नहीं कहेंगे, हम कहने की स्थिति में नहीं है। हाँ, आपत्तिजनक है, इसमें कोई संदेह नहीं। किन परिस्थितियों में हुआ, देश काल में वो कैसी परिस्थितियाँ थी, वही उसी जांच के लिए हम यहाँ पर आए हुए हैं।
नहीं, इन्वेस्टिगेशन रूम होता है पुलिस का। इन्वेस्टिगेशन रूम में किसी भी व्यक्ति को जाने का अधिकार नहीं होता और वहाँ की बातें बाहर आए, ऐसा भी शायद
तो निश्चित तौर पे ऐसी लापरवाही सामने आएगी, जांच में तथ्य आएंगे, निश्चित तौर पे कार्रवाई होगी। जो भी दोषी पुलिस अधिकारी होंगे उनके विरुद्ध कार्रवाई की जाएगी।
अभी तक क्या तथ्य सामने आए?
अभी तक दोनों पक्षों का स्टेटमेंट ले लिया गया है, दोनों ने अपनी तरफ से साक्ष्य भी प्रस्तुत किए हैं। दोनों स्टेटमेंट, पक्षों का स्टेटमेंट और साक्ष्यों का विश्लेषण करने के बाद ही मैं कुछ कहने की स्थिति में हूँ। तो हमारे साथ दिक्कत ये है कि उन परिस्थितियों में जाना और बाद में उसका विश्लेषण करना इज़ टू डिफरेंट थिंग. कैसी परिस्थितियाँ बनी उसमें हमें देखना है, चीज़ों का विश्लेषण करना है, जांच करनी है।
लोग कहते हैं, ढेर सारी बातें सामने ऐसे आई हैं कि जो प्रदर्शनकारी थे उनमें से कई लोग ऐसे हैं जिनकी आपराधिक पृष्ठभूमि रही है। उनका काम ही है कि अपराध को के बारे में लोगों को उद्वेलित करना, उनको बढ़ाना। इस दिशा में भी क्या आपको कुछ तथ्य मिले हैं?
लेकिन मैं इस पे, इस पे कोई, इस पे कोई कमेंट नहीं करूँगा। ये जांच का विषय है भी नहीं है। वो आदमी अपराधी भी हो, कानून तो समान है, सभी के लिए समान। अपराधी के लिए ऐसा नहीं है कि भारत के कानून उनके लिए समाप्त किए जा सकते किए जाते हैं, ऐसा कहीं लिखा भी नहीं है। परिस्थितियाँ देखेंगे, अगर उन्होंने अपराध किया तो अपराध कायम भी हुआ होगा, हमारी पुलिस ने कायम भी किया, उसका निश्चित तौर पे कोर्ट में ट्रायल भी चला होगा। तो ये हमारी जांच का मुद्दा भी नहीं, इसलिए इस पर मैं कोई कमेंट भी नहीं करूँगा।
ठीक है। तो अभी मैं बात कर रहा था सीनियर SSP मिस्टर अमित सिंह जी से, जिनका कहना है कि न्यूड सीन आपत्तिजनक है, लेकिन वो किन परिस्थितियों में आ, ऐसी सीनें सामने आई हैं, कौन व्यक्ति इसके लिए दोषी है, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन ही सबसे ऊपर बढ़कर, कॉन्स्टिट्यूशन से बढ़कर कोई नहीं है। कई बातें हैं जो पुलिस आ, को अपने इन्वेस्टिगेशन में लेना पड़ता है, ये तमाम बातें हैं, लेकिन अभी अब अंतिम नतीजे पर वो नहीं पहुंचे हैं कि इसके लिए कौन दोषी है, कौन दोषी नहीं है। उन्होंने दोनों पक्षों को सुना है और दोनों पक्षों को सुनने के बाद अभी अन्य लोगों के साक्ष्य लिए जा रहे हैं कि इस संबंध में उनका क्या कहना है। इन तमाम बातों को जब वो गौर से देखेंगे उसके बाद ही अंतिम निर्णय तक पहुंचेंगे। लेकिन न्यूड सीन की बातें जो आती हैं निश्चित रूप से निंदनीय हैं। सर गलत।